नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप, आपके अपने चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा वीडियो होने वाला है Federal Bank के ऊपर। Federal Bank जो एक मिड कैप कंपनी है, उसके ऊपर वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स की ओर। कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 15,860 करोड़ के आसपास का है। आप समझ सकते हैं कि ये एक मिड कैप कंपनी है। अब चलते हैं कंपनी के अर्निंग पर शेयर के ऊपर, जो सात के आसपास है, ठीक ठाक है। पीई आप देख सकते हैं, प्राइस टू अर्निंग बहुत ही कम है, ग्यारह के आसपास। अब आते हैं कंपनी के कुछ स्ट्रेंथ्स के ऊपर। कंपनी का फर्स्ट स्ट्रेंथ जो है, कंपनी जो कैपिटल है उसको बहुत इफेक्टिवली यूज़ कर रहा है प्रॉफिट जनरेशन में। मतलब जितना कंपनी का कैपिटल है उससे वो बहुत इफेक्टिवली काम पे लगा रहा है और प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। इससे जो कंपनी का आरओसी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, वो इम्प्रूव कर रहा है लास्ट दो साल से। उसके बाद जो शेयर होल्डर्स का फंड है वो भी कंपनी बहुत इफेक्टिवली यूज़ कर रही है, इसीलिए कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है आरओई, वो भी लगातार इम्प्रूव कर रहा है लास्ट दो साल से। उसके बाद जो एसेट है कंपनी का वो भी ये कंपनी बहुत एफिशिएंटली यूज़ कर रही है, मैनेज कर रही है और प्रॉफिट जनरेट कर रही है बहुत ही अच्छी तरीके से। उससे क्या हो रहा है, जो रिटर्न ऑन एसेट्स है आरओए, वो भी इम्प्रूव कर रहा है लास्ट दो साल से। जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर, जो एक बहुत पॉजिटिव साइन है। उसके बाद कंपनी का जो एनुअल नेट प्रॉफिट है वो भी इंक्रीज कर रहा है लास्ट दो साल से और इम्प्रूव भी कर रहा है। उसके साथ कंपनी उसके साथ ही कंपनी का जो बुक वैल्यू पर शेयर है वो भी इम्प्रूव हो रहा है लास्ट दो साल से। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स एफआईआईज और एफपीआई और जो घरेलू निवेशक होते हैं डीआईआई जिसको हम बोलते हैं, वो भी अपना जो हिस्सेदारी है वो लगातार इंक्रीज कर रहा है। अब चलते हैं कंपनी के रिटर्न्स की ओर। आप अगर इस कंपनी में एक साल इन्वेस्ट करते लास्ट वन ईयर, तो कंपनी आपको 80 परसेंट के आसपास रिटर्न देती। अगर छः महीने इन्वेस्ट करते तो 51 परसेंट के आसपास रिटर्न देती। वन मंथ में करते तो थोड़ा रिटर्न कम आता, 0.76 परसेंट। वन वीक में 5.72 और टू साल में ये घट के 19 परसेंट माइनस में आ रहा है और तीन साल में भी 21 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली। मतलब आप अगर इस कंपनी में मिड टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। अब चलते हैं कंपनी के टेक्निकल्स की ओर। आप देख सकते हैं कंपनी का जो टेक्निकल रेटिंग आ रहा है वो वेरी वेरी बुलिश दिखा रहा है। मतलब वेरी बुलिश कब कहते हैं, जब जब कंपनी बहुत अच्छा रिटर्न देने वाली है और दे रही है।
अगर आप देखें पाँच दिन, दस दिन, बीस दिन, सौ दिन, दो सौ दिन का जो मूविंग एवरेज है वो सब में बुलिश दिखा रहा है, सिर्फ पचास दिन को छोड़ के। अब आते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स की ओर। R S I, M A C D, R O C, C C I वगैरह वेरियस जो इंडिकेटर होते हैं उस लगातार वो सब बुलिश दिखा रहा है, सिर्फ एम ए सी डी को छोड़ के। अब आते हैं मार्केट क्रॉसओवर्स, एम ए क्रॉसओवर्स की ओर। अगर देखें आप तो पाँच और बीस डी एम ए क्रॉसओवर और पचास और दो सौ डी एम ए क्रॉसओवर जो शॉर्ट टर्म के लिए है और लॉन्ग टर्म के लिए दोनों बुलिश दिखा रहा है। सिर्फ मिड टर्म जो बीस और पचास डी एम ए क्रॉसओवर है वही इसको बियरिश दिखा रहा है। अब चलते हैं कंपनी के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट में, क्योंकि एक बैंक का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से वो है एनपीए। अगर आप देखें तो सितंबर 2020 में Federal Bank का जो नेट एनपीए था वो 0.99 परसेंट के आसपास था, जो घटकर दिसंबर 2020 में ये 0.61 के आसपास आके रुका है, जो एक पॉजिटिव साइन है। अगर आप देखें ग्रॉस एनपीए को, वो भी 2.80 था सितंबर 2020 में और दिसंबर 2020 में आके वो भी 2.67 के आसपास रुक गया। मतलब कंपनी लगातार अपना जो एनपीए है वो अच्छी तरीके से मैनेज कर रही है। अब आते हैं कंपनी का जो सीएआर है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, उसके ऊपर। कंपनी का जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है चौदह के आसपास है, जो ठीक ठाक है। पीई जो वैल्यूएशन रेशियो वो भी बहुत कम है, मतलब अभी कंपनी अच्छा रिटर्न दे सकती है आपको। सिर्फ पाँच का पीई है। रिटर्न ऑन एसेट्स भी अच्छा है कंपनी का, पॉजिटिव है, बढ़ रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी बढ़ रहा है। आरओसी मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी बढ़ रहा है। अब आते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट में, हमारे आज का जो वीडियो है उसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट पे अभी आते हैं। आप सभी लोग जो स्टॉक मार्केट में इन्वॉल्व हैं सब हाल आशा करते हैं कि जानते हैं मॉर्गन स्टैनली कौन है, जो एक जाना माना दिग्गज है, जो रेटिंग एजेंसी है। और हाल फिलहाल में वो जो Federal Bank का जो रेटिंग है उसने अपग्रेड किया है। कितना प्राइस टारगेट दिया है? 110, 90 से बढ़ के 110 कर दिया है। अर्लियर वो 90 दिया था, 110। और आप अगर देखें जिस दिन मॉर्गन स्टैनली ने ये रिपोर्ट अपडेट किया था और जो रेटिंग है वो भी बढ़ाई थी, उसी दिन आप देख सकते हैं कंपनी 6% का रिटर्न दिया था, 75 के आसपास तक उस समय, वहाँ से लेकर 82, 83 तक गया था। आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाज़ार पे कितना अच्छा एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा है मॉर्गन स्टैनली के इस रिपोर्ट का। अगर आप चाहें तो इस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, पैसा लगा सकते हैं, आपका पैसा बन सकता है, जो कंपनी का स्टॉक का अभी मोमेंटम चल रहा है। इसी के साथ हमारा आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। अच्छा लगा तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। नमस्कार।